हेलो स्टूडेंट्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Mudgal Biology में। देखिए, जैसा कि आपको पता है कि हम zoology की बात कर रहे हैं और B S C first year की हम यहाँ पे बात करेंगे, जिसमें पहला पेपर हमारा चल रहा है। ठीक है, बीएससी का मैंने आपको बताया था कि अपन यहाँ पे कंप्लीट कोर्स करने वाले हैं, ठीक है, जिसमें B S C first year करेंगे, सेकंड ईयर करेंगे, थर्ड ईयर करेंगे। ठीक है, हम अभी फर्स्ट ईयर को स्टार्ट किया है हमने, सेकंड ईयर थर्ड ईयर की वीडियोस हम आगे बनाते चलेंगे और कंप्लीट zoology का सिलेबस हम यहाँ पे आपको कराएंगे। पहले ही पेपर से हमने स्टार्ट कर दिया है B S C first year से, जिसका नाम है diversity of animals and evolution. पहला पेपर है हमारे सामने। इसकी पहले ही यूनिट आपके सामने आ जाती है, जिसका पहला चैप्टर है zoogeographical realms. ठीक है, पहले चैप्टर से हमने स्टार्ट कर दिया और इसकी ऑलरेडी पांच वीडियो यहाँ पे बन चुकी है। ये छठवीं वीडियो आपको zoogeographical realms की मिल रही है। बेसिकली zoogeographical regions की छः वीडियोस बन चुकी हैं ऑलरेडी। ठीक है, कितनी वीडियोस बन चुकी हैं? छः वीडियोस यहाँ पे बन चुकी हैं और रीजन्स हमने पाँच पढ़ लिए हैं। ठीक है, ये मैं कहना चाह रहा था आपसे। तो पहला चैप्टर है हमारे सामने zoogeographical regions के बारे में हम बात करेंगे। Australian रीजन जिसकी बात करते हैं, और ये Australian रीजन कौन से नंबर का रीजन है? छठवें नंबर का रीजन हमारे सामने आ जाता है। बेसिक मैं आपको बता दूं, जैसा कि मैं हर रीजन के स्टार्टिंग में आपको बताता हूं कि ये रीजन्स बेसिकली होते क्या हैं। तो zoogeographical regions की मैं बात करूं यहाँ पे, तो हमारी जो पूरी अर्थ है, पूरा वर्ल्ड है, ठीक है, उसको टोटल छः सब रीजन्स के अंदर या फिर हम कहें छः रीजन्स के अंदर साइंटिस्ट ने डिवाइड किया था। और रीजन क्यों दी, मतलब क्यों इसको डिवाइड करने की जरूरत पड़ी, तो पूरी अर्थ के ऊपर आपको पता है बहुत सारे एनिमल्स यहाँ पे देखने के लिए हमें मिलते हैं, बहुत सारे क्लाइमेट हमें बहुत ज़्यादा वेरिएशन हमें देखने के लिए मिलता है। तो साइंटिस्टों ने क्या किया कि इस अर्थ को टोटली छः भागों के अंदर डिवाइडेशन कर दिया और उसका आधार क्या बनाया, जो वर्टिब्रेट्स होते हैं, ठीक है, जो वर्टिब्रेट्स होते हैं उनकी प्रेजेंस के आधार पर कि किस एरिया के अंदर कौन से वर्टिब्रेट्स पाए जा रहे हैं, किस क्लाइमेट के अंदर वो रहते हैं, इसके आधार पर जो अर्थ था या फिर पूरा वर्ल्ड था उसको छः सब रीजन्स के अंदर या फिर छः रीजन्स के अंदर क्या कर दिया, डिवाइडेशन कर दिया था। वो छः रीजन्स कौन कौन से हैं? पहला Nearctic, Neotropical, Palaearctic, Ethiopian, Oriental और ऑस्ट्रेलिया। इस तरीके से छः रीजन्स के अंदर इसको डिवाइडेशन किया था। और इस डिवाइडेशन को करने वाले साइंटिस्ट थे कौन से, वेलेस नाम के साइंटिस्ट थे, जिनका जो क्लासिफिकेशन है वो सबसे सर्वमान्य क्लासिफिकेशन माना जाता है। ठीक है, इससे पहले वाली वीडियोस के अंदर हमने ये सारे जो रीजन्स है वो कंप्लीट कर लिए हैं। आज हम Australian रीजन की बात करेंगे। यहाँ पे जो आपको ये ब्लू कलर की लाइन दिख रही है, ये एक काल्पनिक रेखा है, हाइपोथेटिकल लाइन है, और इस रेखा को ही क्या कहा जाता है, वेलिस लाइन कहा जाता है। ठीक है, इस लाइन को क्या कहा जाता है, वेलिस लाइन कहा जाता है, क्योंकि ये वेलिस नाम के साइंटिस्ट ने सबसे पहले खींची थी। और इसी लाइन से आप देख रहे हैं कि जो रीजन्स है वो एक दूसरे से सेपरेट रखे गए हैं। ठीक है, तो हम Australian रीजन की बात करेंगे। अब मैं आपको बता दूं कि अपन जैसे रीजन कोई भी स्टार्ट करते हैं तो उसमें अपन क्या क्या चीज़ें पढ़ते हैं। ठीक है, तो देखिए Australian रीजन के अंदर हम जब स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले हम इसकी लिमिटेशंस देखेंगे। ठीक है, लिमिट्स देखेंगे या फिर हम क्या कहते हैं इसे बाउंड्रीज देखेंगे या फिर हम इसे एक्सटेंड कहते हैं। ठीक है, कि ये कहाँ तक फैला हुआ है, इन सारी चीज़ों की हम बात करते हैं पहले नंबर पर। दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं इसके क्लाइमेट की। ठीक है, कि यहाँ पे जो जलवायु है वो किस प्रकार की है। ठीक है, यहाँ पे जो मौसम है वो किस प्रकार का रहता है, इन सारी चीज़ों की हम यहाँ पे बात करेंगे। तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे यहाँ पे किसकी, फ्यूना की बात करेंगे। ठीक है, या फिर हम बात करेंगे किसकी, जूलॉजिकल करेक्टर्स की, ठीक है। जूलॉजिकल करेक्टर्स की हम यहाँ पे बात करेंगे, जिसके अंदर हम एनिमल्स की बात करेंगे कि कौन-कौन से एनिमल्स यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, कौन-कौन से एनिमल्स पाए जाते हैं। इसके बाद हम इसकी क्लासिफिकेशन की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? क्लासिफिकेशन की बात करेंगे। इसके अंदर हम देखेंगे कि कौन-कौन से सब रीजन्स में, कौन-कौन से सब रीजन्स हमें देखने के लिए मिल जाते हैं। यानी कि ये जो Australian रीजन है इसको भी आप फर्दर सब रीजन्स के अंदर डिवाइडेशन किया गया है और वो सब रीजन्स कितने हैं, चार सब रीजन्स के अंदर डिवाइडेशन किया गया है। इस तरीके से जो हम चार सब पॉइंट्स को कंप्लीट कर लेंगे, हमारा ये जो Australian रीजन है वो कंप्लीट हो जाएगा और यही आपको एग्जाम के अंदर लिखने, लिखना होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं सबसे पहले हमारे सामने क्या चीज़ आती है। सबसे पहले हमारे सामने इसकी एक्सटेंट आ गई, ठीक है। एक्सटेंट को ही अपन क्या कह सकते हैं, इसकी बाउंड्री कह सकते हैं, या फिर इसको ही अपन क्या कह सकते हैं, इसकी फिजिकल लिमिट्स कह सकते हैं, ठीक है, कि ये कहाँ तक फैला हुआ है, एक्सटेंशन इसका कहाँ तक। तो देखिए क्या है कि Australian region include the whole of Australia, New Zealand, New Guinea and neighbouring island and practically the whole islands in this Pacific Ocean, ठीक है। यानी कि इसकी रीजन की बात करें तो कहाँ तक ये फैला हुआ है, तो वो देखिए आप। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, इस मैप के अंदर आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। देखिए ये हमारे सामने क्या है, ओरिएंटल रीजन है। पेन को वाइट कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमारे सामने ओरिएंटल रीजन है। अब ओरिएंटल रीजन को इस लाइन से क्या कर दिया, यहाँ पे सेपरेट कर दिया, यानी कि अब ये जो रीजन है ये ओरिएंटल है, इससे नीचे वाला जो रीजन है वो Australian रीजन आ जाएगा हमारे सामने। तो इसके अंदर क्या क्या इंक्लूडेड है, ये जो आपको चीज़ दिखाई दे रही है ये ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया सब कॉन्टिनेंट्स है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, कॉन्टिनेंट है, ठीक है। इसके अलावा ये जो आसपास के आपको छोटे मोटे आइसलैंड दिखाई दे रहे हैं, जैसे ये हो गया, ये हो गया, ये छोटे मोटे आइसलैंड हो गए, ठीक है, ये सब क्या है, आपको चीज़ें दिखाई दे रही हैं। तो यहाँ पे जो एक देश है न्यू गाइना जिसे अपन कहते हैं, ठीक है, छोटा सा आइसलैंड है न्यू गाइनिया जिसे अपन कहते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, न्यू गाइनिया हो गया, ठीक है, ये सारे के सारे इसके अंदर क्या है, इंक्लूडेड है। इसके अलावा जितने भी पास में पाए जाने वाले नेबरिंग आइसलैंड हैं, जितने भी छोटे मोटे आइसलैंड हैं, वो सब इसके अंदर क्या हो जाते हैं, इंक्लूडेड हो जाते हैं। इसके अलावा practically the whole island in the Pacific Ocean, ये जो ओशियन है जिसे अपन पैसिफिक ओशियन कहते हैं, इसके अंदर जितने भी आइसलैंड्स यहाँ पे हो गए वो सारे के सारे किसके अंदर इंक्लूडेड होंगे, इस, अ, ऑस्ट्रेलियन सब रीजन के अंदर, Australian रीजन के अंदर क्या हुआ, इंक्लूडेड रखे गए हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि कौन कौन से आइसलैंड हैं जो कि यहाँ पे इंक्लूडेड किए गए हैं। तो सबसे पहले है न्यूजीलैंड, ठीक है, दूसरे नंबर पर है ऑकलैंड आइसलैंड, तीसरे नंबर पर है तस्मानिया और लास्ट नंबर पर है ऑस्ट्रेलिया। चार मेजर आइसलैंड है, इसके अलावा छोटे मोटे आइसलैंड भी इसके अंदर क्या रखे गए हैं, इंक्लूडेड किए गए हैं। तो हमने इसका एक्सटेंड देख लिया, बाउंड्रीज देख ली, ये कहाँ तक है या फिर इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें या कौन कौन से आइसलैंड है वो इंक्लूडेड हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए अब अपन इसकी क्लाइमेट की बात करते हैं, जिसे अपन हिंदी में कहेंगे क्या, जलवायु, ठीक है। अब अपन जलवायु की बात करते हैं कि यहाँ पे कैसा मौसम पाया जाएगा, किस तरीके के वन पाए जाएंगे, वहाँ की हम यहाँ पे बात करेंगे। देखिए the northern part of this region, North Australia and New Guinea, lies with in the tropics with high summer temperature and much other the area covered by rain forest, ठीक है। यानी कि इसका जो नॉर्दर्न पार्ट है इस रीजन का, ये जो नॉर्दर्न वाला पोर्शन है यहाँ से ऊपर ऊपर साउथ नॉर्दर्न वाला उत्तरी जो भाग है इसका, उसके अंदर क्या है, नॉर्थ नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया है और न्यू गाइनिया है। ये सब कैसे हैं, ट्रॉपिक्स के रूप में हमें देखने को मिलते हैं, यानी कि समशीतोष्ण प्रकार का हमें देखने के लिए यहाँ पे वातावरण मिलता है। इसके अलावा and much other the area is covered by rain forest, लेकिन ज़्यादातर जो एरिया है वो कैसा है, रेन फॉरेस्ट, यानी कि वर्षा वन यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। Interior of Australian continent is also hot but dry, यानी कि जो ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट है, जो ऑस्ट्रेलियन महाद्वीप है, उसका जो इंटीरियर वाला पोर्शन है वो कैसा है, हॉट है, गर्म है और कैसा है, सूखा है, ड्राई है, जिसे अपन डेजर्ट कह रहे हैं, ठीक है। While further south the climate becomes mainly temperate, यानी कि जो नीचे साउथ की रीजन की तरफ हम बात करते हैं वो थोड़ा सा कैसा है, टेम्परेट है, या फिर हम कहें उष्ण है, समशीतोष्ण प्रकार का है, ठीक है। ये हमें यहाँ क्या पता चल गया, इसकी क्लाइमेट के बारे में पता चल गई या फिर जलवायु के बारे में हमें पता चल गया। अब अपन देखते हैं आगे जूलॉजिकल कैरेक्टर्स की बात कर रहे हैं अपन, ठीक है। इसलिए अपन क्या कह देते हैं, फ्यूना कह देते हैं। एनिमल्स कौन कौन से हैं वो देखिए, यहाँ पे हमको पता चलेगा अभी। देखिए, there are 134 families of terrestrial vertebrates, among them 30 are peculiar, ठीक है, यानी कि 134 फैमिलीज हैं टोटल टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट्स के। मैंने आपको बताया था कि ये जो क्लासिफिकेशन किया गया है रीजन्स का, ये किस आधार पर किया, टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट्स की प्रेजेंस के आधार पर, ठीक है। तो 134 फैमिलीज हैं जो कि यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलेंगी, जिसके में से टोटल कितनी 30 फैमिलीज कैसी हैं, पेक्यूलियर है। पेक्यूलियर का मतलब क्या होता है कि केवल इसी स्थान पर, इसी स्थान पर पाई जाने वाली, पाई जाने वाली प्रजातियाँ, ठीक है। किसी पर्टिकुलर स्थान पर पाई जाने वाली जो प्रजातियाँ होती हैं या फैमिलीज होती हैं उनको क्या कहते हैं, पेक्यूलियर फैमिली कहा जाता है, ठीक है। तीस किस प्रकार से डिवाइडेशन है वो देखिए। मैमल्स की बात करें तो टोटल आठ फैमिलीज ऐसी हैं जो पेक्यूलियर हैं। इसके अलावा सेवेंटी फैमिली कैसी हैं, बर्ड्स की हैं, थ्री फैमिली कैसी हैं, रेप्टाइल्स की हैं, और दो फैमिली कैसी हैं, एम्फीबियंस की, जो कि पेक्यूलर है। सिर्फ और सिर्फ यहीं पे हमें देखने के मिलेंगी और किसी भी रीजन के अंदर हमें वो देखने के लिए नहीं मिलेंगे। लेकिन जो बची हुई 104 फैमिलीज हैं उनका दूसरी जो रीजन्स हैं, दूसरे जो कॉन्टिनेंट्स हैं, उनके साथ क्या देखने को मिलेगा, हमें रिजेम्बलेंस देखने के लिए मिलेगी या फिर हमें समानता देखने के लिए मिलेंगी। यानी कि कुछ फैमिलीज ऐसी होंगी जो ऑस्ट्रेलियन रीजन्स के अंदर भी हमें देखने को मिलेगी, इसके अलावा ओरिएंटल रीजन के अंदर भी हमें देखने के लिए मिलेगी। जैसे कि आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया का जो रिजेम्बलेंस है वो ओरिएंटल के साथ होना सीधी सी बात है क्योंकि ये दोनों पास पास हैं, ठीक है। तो 104 फैमिलीज के अंदर हमें रिजेम्बलेंस देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन 30 फैमिलीज ऐसी हैं जो सिर्फ और सिर्फ यहीं पे हमें देखने के लिए मिलेंगी। अब अपन बात कर रहे हैं, सबसे पहले किसकी बात कर रहे हैं, अपन मैमल्स की बात कर रहे हैं कि मैमल्स की कौन कौन सी फैमिलीज हैं। तो सबसे पहले मैमल्स की अपन पेक्यूलियर फैमिली की बात कर रहे हैं जो फिर यहाँ, जो कि यहाँ पे सिर्फ यहीं पे हमें देखने के लिए मिलेंगे। तो कौन कौन सी है, सबसे पहली फैमिली है हमारे सामने मैक्रोपोडिडी, ठीक है। इसके अंदर आते हैं आपके मेल जो एनिमल है जिसका नाम है कंगारू, ठीक है। जब भी अपन न्यूजीलैंड की या फिर ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं तो कंगारू हमारे सामने दिखाई देता है। कंगारू वहाँ का एक पेक्यूलर फैमिली है, ठीक है, पेक्यूलर एक एनिमल है। तो ये किस फैमिली के अंदर आता है? मैक्रोपोडिडी के अंदर ये रखा गया है। दूसरे नंबर पर है फेलेंजरिडी, जिसके अंदर फेलेंजर्स आ जाता है। तीसरे नंबर पर आ जाता है आपका फेस कलरेक्टरी, जिसके अंदर कोयला आता है, ठीक है। अगले नंबर पर है आपका कौन सा? पैरामेलिडी, जिसके अंदर आपका बेंटिकूट्स आता है। अगले नंबर पर है कौन सा? नोटिरेक्टिडी, जिसके अंदर आपका मार्सुपियल मोल आता है। दूसरे नंबर पर है, यानी अगले की हम बात करते हैं तो यह है डेस यूरिडी, जिसके अंदर डेस्यूरस आता है। इसके बाद कैडनरी, जिसके अंदर इकाइडिनी आता है। और अगला है हमारे सामने कौन सा? ऑर्निथोरैंकिडी, जिसके अंदर आपका ऑर्निथोरैंकस आता है, ठीक है। ये फैमिलीज हैं कैसी? पेक्यूलर फैमिलीज हमें याद रखनी है और यहीं से आपको क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये फैमिलीज हमें याद होगी कि पेक्यूलर फैमिली कौन कौन सी है। अब कुछ कॉमन मैमल्स की बात कर लेते हैं जो कि अदर्स मैमल्स हैं, जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ये कॉमनली है, ठीक है। इसके अंदर आपका कौन सा आएगा? डेंड्रोलोगस हो गया, इसके अलावा टेरोपस हो गया जिसे फ्लाइंग फॉक्स कहते हैं, इसके अलावा रेटस रेटस जिसे रेट कहते हैं, अगला है कुछ कुछ जिसे हॉर्स कहते हैं, अगला है इक्वस एक्विनस जिसे डंकी कहते हैं, सुस हो गया ठीक है जिसे अपन कहते हैं। तो ये अदर मैमल्स हैं जो कि यहाँ पे हमें कॉमनली देखने के लिए मिल जाते हैं, लेकिन ये जो फैमिलीज हैं ये सिर्फ पेक्यूलर हैं, यहीं पे हमें देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। अब हम पिक्चर देखते हैं एक बार कि कौन कौन से एनिमल्स हैं। तो यहाँ पे देखिए कि कंगारू है, पहले नंबर पे कंगारू है, ठीक है। दूसरे नंबर पे ये डेसिरस है, तो ये डेसिरस हो गया आपका। तीसरे नंबर पे फेलेंजर है, ये आपको फेलेंजर हो गया। चौथे नंबर पे कोयला है, ठीक है। तो ये मैमल्स हैं कौन से जो कि हमें पेक्यूलर रूप से दिखाई देते हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए स्पाइनी आंट ईटर है, ये हो गया, ठीक है। इसके अलावा डक बिल्ड प्लेटिपस है, ये आप देख लीजिए। इसके अलावा ये बैंटिकूट है। तो ये कुछ पेक्यूलर हैं जो कि हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। आगे देखिए, अब दूसरे नंबर पर हम बात कर रहे हैं किसकी, बर्ड्स की, कि बर्ड्स की कौन कौन सी फैमिलीज हैं, बर्ड्स कौन कौन से हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। टोटल 58 फैमिलीज हैं बर्ड्स की जो कि यहाँ पे प्रेजेंट है। इसके अंदर आपको 44 फैमिलीज कैसी हैं, मोर और लेस ही वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड, यानी कि 44 फैमिलीज ऐसी है जो कि बहुत ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटेड है, बहुत ज़्यादा फैली हुई है या फिर कम डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक। देखिए among them seventies are peculiar, seventies family, seventeen family ऐसी हैं जो कि पेक्यूलियर है, सिर्फ यहीं पे यहीं हमें देखने के लिए मिलेंगी। तो वो कौन कौन सी हम देखिए, सबसे पहले बात करते हैं peculiar birds of Australian region. Australian region के अंदर कौन कौन से पेक्यूलियर फैमिलीज हैं, बर्ड्स हैं, वो देखिए। बर्ड्स ऑफ पैराडाइज हो गया, और बोर बर्ड्स हो गया, हनी ईटर्स हो गया, ड्रिपेंस हो गया, स्क्रब बर्ड्स हो गए, आउन पैरेट्स हो गए, कैग्यू हो गया, ठीक है। इसके अलावा क्राउंड पिजन्स हो गए, टूथ बिल्ड पिजन्स हो गए, क्वीज हो गए, ठीक है, कीवीज जिसे अपन कहते हैं, एमयू हो गया, और इसके अलावा क्रॉसोवेरीज है, ठीक है। ये सब कैसे हैं, यहीं पे हमें देखने के लिए मिलेंगे, पेक्यूलियर है। आगे देखिए, in this region flat legged birds are common, यानी कि यहाँ पे फ्लैट लेग्ड बर्ड्स हैं वो बहुत ज़्यादा कॉमनली हमें देखने के लिए मिल जाते हैं। वो कौन कौन से हैं? सबसे पहले हमारे सामने आता है कीवी, ठीक है। कीवी है जिसे इंग्लिश में एप्टेरिक्स कहते हैं, ठीक है। ये कहाँ पे प्रेजेंट होता है, ये ओनली ऑन कहाँ पे पाया जाएगा, न्यूजीलैंड के अंदर हमें देखने के लिए मिलेगा। दूसरे नंबर पे देखिए ड्रोमियस हो गया, ड्रोमियस जिसे एमयू कहते हैं, ये कहाँ पे मिलेगा हमें, न्यू गाइनिया के अंदर हमें देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा क्रॉसोवेरीज हो गया जो कि कहाँ देखने के लिए मिलेगा हमें, ऑस्ट्रेलिया के अंदर देखने के लिए मिलेगा, ठीक है।
अब हम बात करते हैं कुछ common avian fauna shared with oriental region. मैंने आपको बताया था कि कुछ ऐसी फैमिलीज होती है जो ओरिएंटल रीजन या फिर जो पास वाले रीजन होते हैं उनके अंदर भी हमें कॉमनली देखने के लिए मिल जाता है। तो ऐसे कौन कौन से हैं उनकी हम बात कर लेते हैं। These flatland birds are common in this region, the other birds can be seen in this region, यानी कि कुछ अदर कॉमनली बर्ड्स भी हमें देखने के लिए मिलते हैं। वो कौन कौन से हैं? सबसे पहले पिजन हो गया, ठीक है, जिसे कोलंबिया लिविया कहते हैं, डक हो गई, क्रेन हो गई, क्राउज क्राउ हो गई, ठीक है। इसके अलावा जो पेजर डोमेस्टिकस है जिसे स्पैरो कहते हैं वो हो गया, इसके अलावा टूथ बिल्ड पिजन है, ये सारे के सारे कॉमनली हैं और ये हमें ओरिएंटल रीजन में भी देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। अब बर्ड पिक्चर देख लीजिए, जैसे ये बर्ड ऑफ पैराडाइज है, ये बाउल बर्ड हो गई, ये कैगो हो गया, ये हनी ईटर हो गया, स्क्रब बर्ड्स हो गए, ठीक है। आगे देखिए तीसरे नंबर पे हम बात कर लेते हैं कि इसकी रेप्टाइल्स की, यानी कि कौन कौन से सरीसृप की फैमिलीज हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी। तो पहली फैमिली की हम बात करते हैं वो कौन सी है, पैगोपोइडी, जिसके अंदर आपका स्केल फुटेड लिजार्ड आ गई, ठीक है। ऐसी छिपकली जिसकी फुट पे क्या मांगे, स्केल्स हमें देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। अगली फैमिली कौन सी है, हेटेरिडी, इसके अंदर टोरा टोटरा हो गया, ठीक है। इसके अलावा अगली फैमिली कौन सी है, कैरेक्टिकलिडी है, जिसके अंदर फ्लाई रिवर टर्टल आ गई, ठीक है। Uniquely Australian Australia has more venomous than non venomous species of snake. अब स्नेक की हम बात कर लेते हैं तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो जहरीले सांप हैं उनकी प्रजाति थोड़ी ज़्यादा देखने के लिए हमें मिल जाती है as compare to non venomous species के, ठीक है। तो रेप्टाइल्स की हम बात कर रहे थे, यहाँ पे कौन कौन से रेप्टाइल्स हमें देखने के लिए मिलेंगे, तो देखिए in New Zealand snakes are absent, यानी कि स्नेक्स हमें यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलेंगे, बिल्कुल एब्सेंट है, ठीक है। इसके अलावा जो sphenodon in is seen only in this region, यानी कि जो स्फिनोडॉन है वो यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलेगा इस रीजन के अंदर। इसके अलावा वेरेनस जिसे मॉनिटर लिजार्ड भी कहते हैं वो देखने को मिलेगा, कैमलियन देखने के लिए मिलेगा जो कि अपना रंग बदलने के लिए फेमस है। इसके अलावा जो कैलोटस वर्सिकलर है वो देखने को मिलेगा, मैबुआ हो गए, ये सारे के सारे रेप्टाइल्स हैं जो कि हमें ऑस्ट्रेलिया रीजन के अंदर देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा टेस्ट्यूडो एलिगेंस हो गए, ट्रियोंग्स हो गए, इसके अलावा कैरेटा कैरेटा हो गए, जो कि रेप्टाइल्स हमें यहाँ देखने के लिए मिल जाता है। पिक्चर्स देख लीजिए, ये करीटा करीटा है, ये ट्रियोंग्स है, ये टेस्ट्यूडो एलिगेंस है, ठीक है, ये कछुए हैं, रेप्टाइल्स में ही आते हैं। इसके अलावा ये देखिए कैमलियन है जो कि रंग बदल लेता है अपना, ये टोटरा है, ठीक है, ये मपुआ है। ये पिक्चर्स हो गई आपके सामने। अब आपकी बात कर लेते हैं जो है हमारे सामने क्या एम्फीबियंस। एम्फीबियंस कौन कौन से हैं वो देखिए आप। सबसे पहले हमारे सामने सेराटोबैट्रिकिडी, ठीक है, इसके अंदर एनिमल्स कौन सा है, सेराटोबैट्रिकस, ये एम्फीबियंस है एक प्रकार का। अगली फैमिली देखिए कौन सी है, जीनोफेरेनिडी, इसके अंदर जीनोफेरेन एनिमल आ गया, एम्फीबियन आ गया, ठीक है। There are very few amphibians, यानी कि बहुत कम एम्फीबियंस ही हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं। The common toad and tailed amphibians are absent, ठीक है। यहाँ पे जो कॉमनली जो टोड होते हैं, बेसिकली जो टोड होते हैं या फिर आ, हम बात करें जो टेल्ड एम्फीबियंस होते हैं वो कैसे होते हैं, यहाँ पे एब्सेंट होते हैं। लेकिन हाइला और राना जो ऐसे हैं फ्रॉग हैं जो कि यहाँ पे Australian रीजन के अंदर हमें देखने के लिए मिल जाते हैं। इसमें राना की स्पीसीज हो गई, हाइला अर्ब्यूरिया हो गया, इसके अलावा माइक्रोहाइला हो गया, रेंकोफोरस हो गया और एलाइट्स हो गया, ठीक है। ये सारे एम्फीबियंस है वो कैसे कॉमनली हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। ज़्यादा प्रजाति हमें एम्फीबियंस की यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलती। पिक्चर देख लीजिए कौन कौन से हैं, ये एलाइटस है, ठीक, ये रेंकोफोरस है और ये माइक्रोहाइला और नेटा है, ठीक है। अब अपन फिशेस की बात कर लेते हैं लास्ट नंबर पे।
फिशेस कौन कौन सी हमें देखने के लिए मिलेंगी ऑस्ट्रेलियन रीजन के अंदर, वो देखिए in this region the most important fish is a lung fish, यानी कि लंग फिश यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट फिश है और कॉमनली हमें देखने के लिए मिल जाती है। इसके अलावा Ceratodus is seen in this region, Ceratodus जो फिश है वो यहाँ पे देखने को मिल जाती है और उस फिश को क्या कहा जाता है, ऑस्ट्रेलियन लंग फिश कहा जाता है। ये आपको नाम याद रखना है, ठीक है। पूछ भी सकता है कि ऑस्ट्रेलियन लंग फिश का नाम क्या है, कॉमनली नेम क्या है, तो वो कौन सा है, सेरेटोडस, सेरेटोडियस, ठीक है, ये इसका नाम है common. In this region many other fresh water and marine fish are present, बहुत ज़्यादा फिशेज भी हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती हैं बहुत कॉमनली। इसमें फ्रेश वाटर या फिर मराइन फिशेज हैं जिसमें आपका स्क्लोरियन हो गया, मैकरली मैकरेल हो गया, ठीक है, साइनोग्लोसस हो गया, इसके अलावा कटला कटला जो फिश है, एनावस है और सेकोब्रेंकस है, ये सारी कॉमनली पाई जाने वाली फिशेज हैं, ठीक है। अब देखिए ये सेरेटोडस हो गया, ठीक है, और ये फिश है आपके सामने, आप देख सकते हैं। आगे हम देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे सामने, इसकी क्लासिफिकेशन की हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, ठीक है। क्लासिफिकेशन, इसके बाद हमारा जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। Sub region of Australian region, यानी ऑस्ट्रेलियन रीजन को भी आगे फर्दर सब रीजन के अंदर डिवाइडेशन किया गया है, वो कौन कौन से हैं? सबसे पहले हमारे सामने ऑस्ट्रेलियन सब रीजन, दूसरे नंबर पर है हमारे सामने ऑस्ट्रोमलियन सब रीजन, अगला है पॉलिनेशियन सब रीजन और लास्ट में है न्यूजीलैंड सब रीजन, ठीक है। इस तरीके से जो ऑस्ट्रेलियन रीजन है वो हो जाता है आपका कंप्लीट, और ऑस्ट्रेलियन रीजन के कंप्लीट होते ही आपका ये जो चैप्टर है, ठीक है, ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर भी हो जाता है क्या, कंप्लीट, इस चैप्टर भी हो जाता है कंप्लीट। अब अपन दूसरे चैप्टर के तरफ बढ़ेंगे, वो चैप्टर कौन सा है, बायोडाइवर्सिटी, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर कौन सा होने वाला है आपका, बायोडाइवर्सिटी, नेक्स्ट चैप्टर, उसकी हम बात करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। देश से प्यार करें, माता पिता से प्यार करें। जय हिंद।